जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का एक और नए क्लास में। आज के इस क्लास में SSC GD के प्रीवियस ईयर के जीके जीएस के टॉप पचहत्तर प्रश्न देखेंगे। ये सभी प्रश्न जो है SSC GD के पिछले साल के पेपर में पूछे गए प्रश्न हैं। ये प्रश्न देखने से आप लोगों को जीके जीएस के syllabus का भी पता चलेगा और तैयारी करने में आपको आसानी होगी। और दोस्तों एसएससी जो है अपने पिछले साल के प्रश्नों को बार बार रिपीट करता है, तो ये प्रश्न आपके एग्जाम में हूबहू देखने को मिल सकते हैं। तो इस क्लास को आप लोग पूरा जरूर देखिएगा। चलिए बिना देर किए हुए इस क्लास को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन, भारत में सक्रिय ज्वालामुखी कहाँ पाए जाते हैं? तो भारत में सक्रिय ज्वालामुखी जो है अंडमान और निकोबार में पाए जाते हैं। ऑप्शन पहला करेक्ट आंसर है। दोस्तों इस क्लास को आप लोग जरूर देखिएगा क्योंकि ये जीके जीएस के प्रश्न आपके एग्जाम में जरूर पूछे जाएंगे। नेक्स्ट, गिद्ध संरक्षण एवं प्रजनन केंद्र निम्नलिखित में से कहाँ स्थित है? तो गिद्ध संरक्षण एवं प्रजनन केंद्र जो है पिंजौर में स्थित है। ऑप्शन पहला करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, सरयू नदी निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो सरयू नदी जो है उत्तराखंड राज्य में स्थित है। ऑप्शन फोर करेक्ट आंसर है। दोस्तों इसी प्रकार के प्रश्न जो है SSC GD में पूछे गए थे और ये जो है एसएससी जो है अपने पिछले साल के प्रश्नों को बार बार रिपीट भी करता है, तो ये प्रश्न जो है इस साल भी पूछे जा सकते हैं। तो इस क्लास को आप लोग पूरा जरूर देखिएगा। अगला क्वेश्चन, अंग्रेजों द्वारा पंजाब का विलय करते समय ब्रिटिश भारत के गवर्नर जनरल कौन थे? तो अंग्रेजों द्वारा जो है पंजाब का विलय करते समय ब्रिटिश भारत के गवर्नर जनरल जो थे वो लॉर्ड डलहौजी थे। ऑप्शन थ्री करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, शैला नृत्य शैली जो है किस राज्य से संबंधित है? तो शैला नृत्य शैली जो है छत्तीसगढ़ राज्य से संबंधित है। ऑप्शन पहला करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, पीनियल ग्रंथि से स्रावित होता है। तो पीनियल ग्रंथि से जो है मेलाटोनिन स्रावित होता है। ऑप्शन फोर करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, देवप्रयाग में भागीरथी जो है किस नदी से मिलती है? तो देवप्रयाग में भागीरथी जो है अलकनंदा नदी से मिलती है। ऑप्शन पहला करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, दिल्ली में जमात खाना मस्जिद का निर्माण निम्नलिखित में से किसने करवाया था? तो दिल्ली में जमात खाना मस्जिद का निर्माण जो है खिज्र खां ने करवाया था। ऑप्शन थ्री करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन जो है चंद्रगुप्त प्रथम का उत्तराधिकारी था? तो समुद्रगुप्त जो था ये चंद्रगुप्त प्रथम का उत्तराधिकारी था। ऑप्शन पहला करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, एग्जाम वॉरियर नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो एग्जाम वॉरियर जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की आत्मकथा है। ऑप्शन फोर करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, विलियम जोन्स कप निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? तो विलियम जोन्स कप जो है बास्केटबॉल से संबंधित है। ऑप्शन दूसरा करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य का लिंगानुपात जो है 900 से कम है? तो 2011 की जनगणना के अनुसार जो है हरियाणा राज्य का लिंगानुपात 900 से कम है। ऑप्शन दूसरा करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश के बाद जो है किस राज्य में लोकसभा सीटों की संख्या सबसे अधिक है? पहले नंबर पर जो है उत्तर प्रदेश है और दूसरे नंबर पर कौन राज्य आता है? तो महाराष्ट्र जो है दूसरे नंबर पर है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर दूसरा। नेक्स्ट, महिला उद्यमिता दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो महिला उद्यमिता दिवस जो है 19 नवंबर को मनाया जाता है। ऑप्शन पहला करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, हड़प्पा स्थल जो है में हल रेखाओं के निशान खोजे गए थे, कहाँ से खोजे गए थे? तो कालीबंगा से। कालीबंगा से जो है जोते गए खेत के हल रेखाओं के निशान खो, खोजे गए थे। ऑप्शन पहला करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी का गठन किस वर्ष हुआ था? तो भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी का गठन जो है 1925 में हुआ था। ऑप्शन तीसरा करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, अरुणाचल प्रदेश राज्य की जो है सबसे ऊंची चोटी कौन है? तो अरुणाचल प्रदेश राज्य की सबसे ऊंची चोटी जो है कंगतो है। ऑप्शन तीसरा करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, हुंडरू जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो हुंडरू जलप्रपात जो है स्वर्णरेखा नदी पर स्थित है। ऑप्शन पहला करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, बुद्ध चरित के लेखक अश्वघोष जो है किस कुषाण राजा के दरबार के दार्शनिक थे? तो बुद्ध चरित के लेखक अश्वघोष जो है कनिष्क प्रथम के दरबार के दार्शनिक थे। ऑप्शन फोर करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, उच्च न्यायालयों को भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत जो है रीट जारी करने की शक्ति प्राप्त है? तो उच्च न्यायालयों को जो है अनुच्छेद 226 के तहत रीट जारी करने का अधिकार है। ऑप्शन टू करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, पंडित अयोध्या प्रसाद जो हैं किससे जुड़े हैं? तो पंडित अयोध्या प्रसाद जो हैं पखावज से जुड़े हैं। ऑप्शन दूसरा करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, लगभग 1900 वर्ष पहले कागज का आविष्कार निम्नलिखित में से किस देश में किया गया था? तो लगभग 1900 वर्ष पहले जो है कागज का आविष्कार चीन देश में किया गया था। ऑप्शन पहला करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, सूचना का अधिकार अधिनियम कानून का एक अच्छा उदाहरण है और इसके कार्य करने की अधिक संभावना है क्योंकि क्योंकि यह जो है लोगों को यह पता लगाने का अधिकार देता है कि सरकार में क्या हो रहा है। ऑप्शन नंबर दूसरा करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा मंदिर श्रीलंका में स्थित है? तो मुनेश्वरम का मंदिर जो है श्रीलंका में स्थित है। ऑप्शन टू करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, पहली बंगाली महिला लेखिका आशापूर्णा देवी ने जो है किस वर्ष ज्ञानपीठ पुरस्कार जीता? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर तीसरा उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में। तीसरा करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, किस जाट शासक के नेतृत्व में बल्लभगढ़ जो है एक महत्वपूर्ण व्यापारिक केंद्र बन गया? तो सूरजमल के नेतृत्व में जो है बल्लभगढ़ एक महत्वपूर्ण व्यापारिक केंद्र बन गया। ऑप्शन पहला करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, केलकर समिति 2015 जो है किससे संबंधित है? तो केलकर समिति 2015 जो है अवसंरचनात्मक विकास की पीपीटी मॉडल से संबंधित है। ऑप्शन तीसरा करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा ऊर्जा का एक पारंपरिक स्रोत है? तो लकड़ी जो है ये ऊर्जा का एक पारंपरिक स्रोत है। ऑप्शन तीसरा करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, निम्न में से क्या मिट्टी को उपजाऊ बनाता है? तो खनिज और कार्बनिक पदार्थों का सही मिश्रण जो है मिट्टी को उपजाऊ बनाता है। ऑप्शन टू करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, भारत में साइमन कमीशन के आगमन से पूर्व निम्नलिखित में से कौन सी घटना घटी? तो भारत में साइमन कमीशन के आगमन से पहले जो है काकोरी षड्यंत्र वाली घटना घटी। ऑप्शन पहला करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसने जो है इंडिया विंस फ्रीडम नामक पुस्तक लिखी है जो भारत के स्वतंत्रता संग्राम संबंध में उनकी आपबीती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर तीसरा। इंडिया विंस फ्रीडम नामक पुस्तक जो है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने लिखी है। ऑप्शन थ्री करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसने हड़प नीति लागू की थी? तो लॉर्ड डलहौजी ने जो है हड़प नीति लागू की थी। ऑप्शन फोर करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, किसका उद्देश्य जो है देश में पंचायती राज संस्थाओं को बढ़ावा देना है? तो तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे का उद्देश्य जो है पंचायती राज संस्थाओं को बढ़ावा देना है। ऑप्शन पहला करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, कंधार के द्विभाषी शैल शिलालेख किन दो भाषाओं में लिखे गए हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर दूसरा, ग्रीक और Aramaic. Option number two correct answer है। अगला क्वेश्चन, लेबैंग बुमनी निम्नलिखित में से किस राज्य का एक प्रदर्शनकारी लोक नृत्य है? तो ले लेबैंग बुमनी जो है ये त्रिपुरा की एक प्रदर्शनकारी लोक नृत्य है। ऑप्शन पहला करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, मनुष्यों में गुणसूत्रों के कितने युग्म होते हैं? तो मनुष्यों में गुणसूत्रों के जो है तेईस युग्म होते हैं। ऑप्शन थ्री करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम निम्नलिखित में से किस वर्ष लागू हुआ था? तो हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम जो है अठारह सौ छप्पन में लागू हुआ था। ऑप्शन फोर करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, 1918 में खेड़ा में आई बाढ़ के बाद किसने जो है अंग्रेजों के खिलाफ नो टैक्स कैंपेन का नेतृत्व किया था? तो 1918 में खेड़ा में आई बाढ़ के बाद जो है सरदार वल्लभ भाई पटेल ने नो टैक्स कैंपेन का नेतृत्व किए थे। ऑप्शन थ्री करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन जो है फारसी, अरबी, तुर्की के साथ साथ संस्कृत, हिंदी और राजस्थानी के प्रख्यात विद्वान थे? तो इसका करेक्ट आंसर है option number four Abdul Rahim Khan Khana. Option four correct answer है। अगला क्वेश्चन, मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता में भारतीय संविधान के मसौदे को तैयार करने के लिए किस वर्ष समिति का गठन किया गया था? तो मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता में जो है भारतीय संविधान के मसौदे को तैयार करने के लिए 1928 में समिति का गठन किया गया था। ऑप्शन थ्री करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, बाल गंगाधर तिलक द्वारा संपादित कौन सा समाचार पत्र ब्रिटिश शासन के सबसे कटु आलोचकों में से एक था? तो इनका समाचार पत्र का नाम केसरी था। ऑप्शन थ्री करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा जो है मानव पूंजी नहीं है? तो शिक्षा जो है मानव पूंजी है, प्रशिक्षण भी मानव पूंजी है और स्वास्थ्य देखभाल यह भी मानव पूंजी है, लेकिन भूमि जो है ये मानव पूंजी नहीं है। ऑप्शन फोर करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा तलवार नृत्य जो है कुमाऊनी जनजाति की युद्ध कला परंपरा को चित्रित करता है? तो छोलिया जो है तलवार नृत्य कुमाऊनी जनजाति की युद्ध कला परंपरा को चित्रित करता है। ऑप्शन फोर करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान के निम्न में से किस अनुच्छेद के अंतर्गत किसी राज्य के राज्यपाल को राष्ट्रपति द्वारा अपने हस्ताक्षर और मुहर सहित अधिपत्र द्वारा नियुक्त किया जा सकता है? तो जो है राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति जो है अनुच्छेद 155 के तहत करते हैं। ऑप्शन फोर करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, उड़ीसा में गजपति साम्राज्य की स्थापना निम्नलिखित में से किस वर्ष हुई थी? तो उड़ीसा में गजपति साम्राज्य की स्थापना जो है 1435 ईस्वी में हुई थी। ऑप्शन पहला करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, चोल वंश के राजचिन्ह में निम्नलिखित में से किस विकल्प का अंकन किया गया था? तो चोल वंश के राजचिन्ह में जो है बाघ का अंकन किया गया था। ऑप्शन फोर करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, उन्नीस सौ उनतीस में खुदाई खिदमतगार नामक अहिंसक क्रांतिकारियों का एक दल बनाने वाले स्वतंत्रता सेनानी का नाम बताएं। तो खुदाई खिदमतगार नामक जो है दल बनाने वाले स्वतंत्रता सेनानी का नाम था Khan Abdul Ghaffar Khan. Option two correct answer है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस वर्ष में खान देश को मुगल साम्राज्य में समाविष्ट किया गया था? तो 1601 ईस्वी में जो है खान देश को मुगल साम्राज्य में समाविष्ट किया गया था। ऑप्शन पहला करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, हिमाचल प्रदेश में हिंडिया देवी के सम्मान में निम्नलिखित में से कौन सा उत्सव मनाया जाता है? तो हिमाचल प्रदेश में हिंडिया देवी के सम्मान में डोंगरी महोत्सव मनाया जाता है। ऑप्शन टू करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, सूर्य का प्रकाश जो है किसका मुख्य स्रोत है? तो सूर्य का प्रकाश जो है विटामिन डी का मुख्य स्रोत है। ऑप्शन टू करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, स्वतंत्रता के बाद स्थापित उद्योगों पर पूर्ण नियंत्रण किसका था? तो स्वतंत्रता के बाद स्थापित उद्योगों पर पूर्ण नियंत्रण जो है सरकार का था। ऑप्शन फोर करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, लोकसभा में जो है कितनी सीटें अनुसूचित जाति के सदस्यों के लिए आरक्षित हैं? तो लोकसभा में जो है चौरासी सीटें अनुसूचित जाति के सदस्यों के लिए आरक्षित हैं। ऑप्शन पहला करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, विजयदशमी को जो है किस नाम से जाना जाता है? तो विजयदशमी को जो है दशहरा के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन टू करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से जो है किसे हरित क्रांति द्वारा प्रतिस्थापित किया गया था? तो जैविक खाद का प्रयोग जो है ये हरित क्रांति द्वारा प्रतिस्थापित किया गया था। ऑप्शन थ्री करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, पंडित हरिप्रसाद चौरसिया जो हैं विश्व प्रसिद्ध प्रतिपादक हैं। तो ये जो है बांसुरी में जो है विश्व में प्रख्यात हैं। ऑप्शन थ्री करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, महिला राष्ट्रीय खेल उत्सव किस वर्ष शुरू किया गया था? तो महिला राष्ट्रीय खेल महोत्सव जो है 1975 में शुरू किया गया था। ऑप्शन फोर करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट, कोणार्क का सूर्य मंदिर जो है किसके तट पर स्थित है? तो कोणार्क का सूर्य मंदिर जो है बंगाल के खाड़ी के तट पर स्थित है। ऑप्शन पहला करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस समाज सुधारक ने सत्यशोधक समाज की स्थापना की थी? तो ज्योतिबा फुले जो थे इन्होंने जो है सत्यशोधक समाज की स्थापना की थी। ऑप्शन थ्री करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, पारो तेस्चू के नाम से जाने जाने वाला प्रसिद्ध त्यौहार किस देश से संबंधित है? तो पारो तेस्चू जो है ये भूटान देश का प्रसिद्ध त्यौहार है। ऑप्शन फोर करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, मीन काफ को निम्नलिखित में से किस राजनेता द्वारा लिखा गया है? तो ये जो है एडोल्फ हिटलर द्वारा लिखा गया। ऑप्शन थ्री करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, नागेवाजा जूडो में इस्तेमाल की जाने वाली एक क्या है? तो ये जो है दूर हटाने यानी कि थ्रोइंग की तकनीक है। ऑप्शन थ्री करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, किस संविधान संशोधन अधिनियम के तहत उद्देशिका में जो है धर्मनिरपेक्ष शब्द जोड़ा गया था? तो बयालीसवां संविधान संशोधन के तहत जो है उद्देशिका में धर्मनिरपेक्ष शब्द जोड़ा गया था। ऑप्शन फोर करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, मानव के लिए एक जाति एक धर्म एक ईश्वर के दर्शन को किसने प्रतिपादित किया? तो श्री नारायण गुरु ने जो है मानव के लिए एक जाति एक धर्म एक ईश्वर के दर्शन को प्रतिपादित किया। ऑप्शन फोर करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, आत्मकथा लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम किसके द्वारा लिखी गई है? तो लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम जो है नेल्सन मंडेला के द्वारा लिखी गई है। ऑप्शन थ्री करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, होजागिरी निम्न में से किस राज्य की एक प्रसिद्ध नृत्य शैली है? तो होजागिरी जो है त्रिपुरा राज्य की एक नृत्य शैली है। ऑप्शन पहला करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, मल्लिका साराभाई निम्नलिखित में से किस नृत्य शैली की एक कुशल नर्तकी हैं? तो मल्लिका साराभाई जो हैं कुचिपुड़ी और भरतनाट्यम की एक कुशल नर्तकी हैं। ऑप्शन फोर करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस वर्ष में क्रिप्स मिशन ने भारत को स्वतंत्र उपनिवेश यानी कि डोमिनियन स्टेट की पेशकश की? तो ये जो है 1942 में की। ऑप्शन पहला करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट, वैश्वीकरण के संबंध में पीपीपी का पूर्ण रूप क्या है? तो वैश्वीकरण के संबंध में जो है पीपीपी का पूर्ण रूप जो है परचेजिंग पावर पैरिटी है। ऑप्शन फोर करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, धूम मठ जो है भारत के किस राज्य में स्थित है? तो धूम मठ जो है भारत के पश्चिम बंगाल राज्य में स्थित है। ऑप्शन टू करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस देश से जो है भारत ने संविधान संशोधन प्रक्रिया को अपनाया है? तो दक्षिण अफ्रीका देश से जो है भारत ने संविधान संशोधन की प्रक्रिया को अपनाया है। ऑप्शन थ्री करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, द्रोणाचार्य पुरस्कार जो है किसे प्रदान किया जाता है? तो द्रोणाचार्य पुरस्कार जो है सर्वश्रेष्ठ कोच को दिया जाता है। ऑप्शन फोर करेक्ट आंसर है। अगला question, L E R M S नीति की घोषणा जो है किस बजट में की गई थी? तो L E R M S नीति की घोषणा उन्नीस सौ बानवे तिरानवे के बजट में की गई थी। ऑप्शन टू करेक्ट आंसर है। और यह जो है इस क्लास का अंतिम प्रश्न था। आप लोगों को ये क्लास कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। अगर आप लोगों को ये क्लास अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, इस क्लास को शेयर करें। मिलते हैं एक और नए क्लास में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। जय हिंद, वंदे मातरम।